Hello everyone, welcome to Bandana academy. तो आज हम पियाजे, कोहलबर्ग, ब्रूनर एवं वाइगोत्स्की के सिद्धांतों पर जो भी प्रश्न आपके बनते हैं, जो भी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को हल करेंगे और डेली ये प्रैक्टिस आपको मिलती रहेंगी। आप चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें। और ये जो वीडियो है आपकी, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम में हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपके अवश्य ही पूछे जाते हैं। जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग से और ब्रूनर से भी प्रश्न आपके बनते हैं, गिलगन से भी बनते हैं। यानी आपको सीडीपी की प्रैक्टिस डेली मिलती रहेगी। सीडीपी की क्या सभी विषयों की प्रैक्टिस आपको चैनल पर मिल रही है। साथ ही साथ जो भी आपके महत्वपूर्ण टॉपिक हैं उन पर भी वीडियो आपको मिल रही है। तो आप सभी वीडियोज अवश्य देखा करें और अपनी तैयारी को अच्छी से अच्छी तैयारी में, बेहतर तैयारी में बदलने की कोशिश करें। और आपकी इसी कोशिश में हम एक छोटा सा योगदान देते हैं, तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें और अपना एक प्यारा सा कमेंट भी अवश्य कर दिया करें। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपका, ऊषा प्रवेश की नई विशेषताओं को अपने चिंतन में सम्मिलित करने विद्यमान स्कीम में संशोधन कर रही है, वह कर रही है व्यवस्थापन, समावेशीकरण, समायोजन या फिर पहचान। यानी उसकी जो पहले से स्कीम, ठीक है, है यानी स्कीम किसे कहते हैं, यानी बच्चा जो भी सूचनाएं प्राप्त करता है तो उन सूचनाओं को इकट्ठा कर लेता है अपने माइंड में और यही स्कीमा कहलाती है। तो वो क्या कर रही है, तो राइट आंसर है आपका नंबर सी, समायोजन। ठीक है, यानी समायोजन यानी अपनी स्कीम में संशोधन कर रही है। तो जीन पियाजे इसे कैसे, किस तरीके से वर्णित करते हैं, तो चलो हम ये देखते हैं। पियाजे के अनुसार जब कोई बालक प्राप्त नई सूचनाओं को संशोधित करके पूर्व ज्ञान के स्थान पर प्रयोग करने लगता है तो ये प्रक्रिया समायोजन कहलाती है। और पूर्ण व्याख्या के साथ पढ़ेंगे हम। अगला प्रश्न है आपका, संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम डैश है। अधिगम क्या है? एक निष्क्रिय एवं व्यक्तिपरक प्रक्रिया है। अब देखो जहाँ भी बात निष्क्रिय की आ जाए तो ये आपका एक निगेटिव पॉइंट है, ठीक है, इसके साथ आपको नहीं जाना है। तो ये निष्क्रिय एवं व्यक्तिपरक ये नहीं होगा। जानकारी के अर्जन की प्रक्रिया, जानकारी का अर्जन नहीं करना है, ठीक है। अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार एक परिवर्तन होने की प्रक्रिया, एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया। तो राइट आंसर है एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया, यानी आप सामाजिक प्रक्रिया भी होती है और बच्चा कैसा होना चाहिए, बच्चा सक्रिय होना चाहिए। यानी अधिगम क्या है, अधिगम क्या है, एक सक्रिय और सामाजिक प्रक्रिया है और संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार है ये, ठीक है। थोड़ा हम व्याख्या भी देखते हैं। संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया है। संरचनात्मक दृष्टिकोण पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत पर आधारित है। इसके अनुसार ज्ञान अधिगमकर्ता द्वारा सक्रिय रहकर सृजन किया जाता है, न कि निष्क्रिय रहकर। ठीक है, निष्क्रिय रहकर तो अधिगम हमारा होता ही नहीं है, ज्ञान का निर्माण होता ही नहीं है।
तो वहीं वाइगोत्स्की ने समाज रचनावाद से प्रभावित संज्ञानात्मक विकास पर कार्य किया, जो कि व्यक्तिगत रूप से सामाजिक अंतःक्रिया की सहायता से वातावरण द्वारा ज्ञान के निर्माण पर बल देता है। इसीलिए संरचनात्मक दृष्टिकोण अधिगम को एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया मानते हैं। यानी वाइगोत्स्की हमारे संज्ञानात्मक विकास की बात कही है वाइगोत्स्की ने, और सॉरी जीन पियाजे ने आपके संज्ञानात्मक विकास की बात कही है और वाइगोत्स्की ने सामाजिक सांस्कृतिक, ठीक है। तो दोनों को मिलाकर के आपका ये क्या बन गया, तो आपका संरचनात्मक यानी सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया माना गया है। अगला प्रश्न देखेंगे, संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? अधिगम आवृत्ति संबंध के द्वारा व्यवहारों का अनुबंधन है। अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है। अधिगम पुनरुत्पादन एवं स्मरण की प्रक्रिया है। अधिगम यंत्रवत याद करने की प्रक्रिया है। अब देखो जहाँ भी बात यंत्रवत की आ जाए, आपका नंबर डी यंत्रवत, तो यंत्रवत नहीं है, ठीक है। अधिगम और पुनरुत्पादन एवं स्मरण की भी प्रक्रिया नहीं है, और आवृत्ति संबंध के द्वारा व्यवहारों का अनुबंधन ये भी आपका नहीं होगा। तो राइट आंसर है आपका नंबर बी, अधिगम सक्रिय, ठीक है, सक्रिय होना चाहिए, विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है। तो राइट आंसर आपका नंबर बी। अगला प्रश्न देखेंगे, और ये आपकी व्याख्या दी गई है। यानी संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है, अर्थात अधिगम किसी अनुबंधन द्वारा न होकर बल्कि एक सक्रिय ज्ञान के निर्माण की प्रक्रिया है। संरचनावादी सिद्धांतकारों में स्विस मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे और रशियन मनोवैज्ञानिक लेव वाइगोत्स्की प्रमुख हैं। इन दोनों सिद्धांतकारों का मानना है कि ज्ञान अधिगमकर्ता द्वारा सक्रिय रहकर सृजित किया जाता है, न कि निष्क्रिय रहकर वातावरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। और देखो आपको सभी विषयों के टैग वर्ड्स भी दिए जा चुके हैं, तो आप उन्हें भी अवश्य देखें, ठीक है। टैग वर्ड्स देख करके आपको जो पेडागोजी आपकी आती है, ठीक है, और आपकी पेडागोजी पिचहत्तर नंबर की आती है, और इस ये पिचहत्तर नंबर आपके पेडागोजी के ही बनते हैं, तो और ये टैग वर्ड्स के साथ ही आपके बनते हैं, तो आप टैग वर्ड्स की वीडियो अवश्य देखें, सारी वीडियो आपको मिल चुकी हैं, ठीक है। संज्ञानात्मक विकास का अर्थ है, तो संज्ञानात्मक विकास का क्या अर्थ है? अभियोग्यता का विकास, शारीरिक कौशल का विकास, बच्चे का विकास, व्यक्तिगत। अब देखो शारीरिक कौशल के विकास को हम संज्ञानात्मक विकास नहीं कर सकते हैं। संज्ञानात्मक विकास का अर्थ है यानी संज्ञान का अर्थ होता है जानना, ठीक है, जानना इसका अर्थ होता है।
और बच्चे का भी नहीं है, व्यक्तिगत भी नहीं है। तो राइट आंसर है अभियोग्यता का विकास। यानी संज्ञानात्मक विकास का संबंध बालक की अभियोग्यता के विकास से है, जो मुख्यतः बौद्धिकता से संबंधित होता है। ये किसी समस्या को समझने, सीखने, तर्क करने, सोचने और समझने की क्षमता के विकास को संदर्भित करता है। यानी संज्ञानात्मक विकास में आपकी आ, समझने, सीखने, तर्क करने, सोचने, ये सभी चीज़ें आती हैं। ठीक है, ये सभी चीज़ों को विकास को दर्शाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्थित होता है? जितना संभव हो उतनी आवृत्ति से संगत और सुनियोजित परीक्षाओं का आयोजन करके। अब संज्ञानात्मक विकास है आपका, तो परीक्षाओं का आयोजन आपको नहीं कराना है, ये नेगेटिव पॉइंट होता है। और फिर संज्ञानात्मक विकास सिर्फ परीक्षाओं के आयोजन से नहीं आएगा, ठीक है, किस तरीके से आ जाएगा? उन गतिविधियों को प्रस्तुत करना जो पारंपरिक पद्धतियों को सुदृढ़ करती हैं। अब देखो, पारंपरिक पद्धतियों को सुदृढ़ करना ये भी आपका नहीं होगा। एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध, सहयोगात्मक की अपेक्षा वैयक्तिक। अब देखो, सहयोगात्मक की बात आपके जीन पियाजे भी कहते हैं, वाइगोत्स्की भी कहते हैं, ठीक है। और अब ये सहयोगात्मक की अपेक्षा वैयक्तिक पर दे रहा है तो ये भी नहीं होगा। तो राइट आंसर है आपका नंबर सी, यानी एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध होना चाहिए। व्याख्या देखेंगे, संज्ञानात्मक विकास एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण होता है। वाइगोत्स्की ने अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में इसकी विस्तृत व्याख्या की है। इनके अनुसार संज्ञानात्मक विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में घटित होता है तथा उससे प्रभावित भी होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, और ये प्रश्नों की श्रृंखला इतनी अच्छी है, अगर आप इनमें से मान के चलिए 20 प्रश्न हमने लिए हैं और 20 प्रश्नों में से अगर आप 15 प्रश्न कर पाते हो तो मान के चलिए कि आपका कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। और ये कम से कम आपको जीन पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की पर आपको सौ प्रश्नों की सीरीज अवश्य दी जाएगी, ठीक है। पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? अब देखो, संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा भाषा, परिपक्वन, सामाजिक अनुभव और क्रियाकलाप। तो राइट आंसर है आपका नंबर एक, भाषा। देखो, यानी जीन पियाजे का मानना था कि भाषा जो भी संज्ञानात्मक विकास होता है तो उसको प्रभावित नहीं करती है, लेकिन वाइगोत्स्की भाषा की अहम भूमिका मानते हैं विकास में, ठीक है, ये आपको हमेशा याद रखना है। तो व्याख्या देखेंगे, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार भाषा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा, जबकि वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा संवेगात्मक विकास को प्रभावित करता है। इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण माना है भाषा को वाइगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास में।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? शिक्षक द्वारा प्रश्न पूछना संज्ञानात्मक विकास में बाधक है, तो ये बाधक कैसे हो जाएगा? जो भी प्रश्न पूछा जाएगा तो ये तो आपका राइट आंसर नहीं होगा। विकास और सीखना समाज सांस्कृतिक संदर्भों में से अप, अप्रभावित रहते हैं। देखो विकास और सीखना दोनों ही समाज और संस्कृति दोनों का इस पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है। हम हमारा जो भी विकास होता है, हम तो हमारा विकास यानी हमारी संस्कृति और हमारे समाज का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है, ठीक है। जहाँ हमारा जैसा समाज होता है, जो हमारी संस्कृति होती है, उसी हिसाब से हमारा विकास भी होता है, तो ये भी नहीं होगा आपका। शिक्षार्थी निश्चित निश्चित तरीका नहीं होता है, ठीक है। कोई भी बच्चा एक निश्चित तरीके से नहीं सीखते हैं, सबकी अलग-अलग सीखने की क्षमता होती है, अलग-अलग प्रकार होता है, ठीक है। तो इसकी व्याख्या देखेंगे। संज्ञानात्मक विकास जन्म से लेकर युवा होने तक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जिसमें बालक धीरे-धीरे संज्ञानात्मक विकास की निम्न अवस्था से उच्च अवस्था की ओर बढ़ता है। साथ ही खेलने से बालक में सहयोगात्मक एवं प्रतिस्पर्धात्मक भावना का विकास भी होता है। अतः बालक का खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए आवश्यक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर डी। अगला प्रश्न देखेंगे, वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को बेहत, सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? और ये सभी आपके जीन पियाजे से संबंधित प्रश्न हैं, ठीक है। विद्यालय एवं कक्षा, पर्यावरण, सभागार, खेल का मैदान और घर, यानी सबसे बेहतर तरीका क्या होगा संज्ञानात्मक विकास के लिए? तो सबसे बेहतर तरीका राइट आंसर है आपका नंबर एक, विद्यालय एवं कक्षा का पर्यावरण। यानी विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण के द्वारा ही बच्चे के संज्ञानात्मक विकास अर्थात ज्ञान से संबंधी विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण ही एक ऐसा स्थान है जहां उस शिक्षार्थी की ज्ञान संबंधी आवश्यकताओं और उसकी समस्याओं का निदान किया जा सकता है। तो राइट आंसर आपका नंबर एक। अगला प्रश्न देखेंगे, संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है। तो संज्ञानात्मक विकास किससे संबंधित है आपका? जीन पियाजे, ब्रूनर, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो जहां भी संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत आपको मिल जाए, ठीक है, तो संज्ञानात्मक विकास के साथ आपको कहाँ जाना है? देखो कभी-कभी क्या होता है, संज्ञानात्मक सामाजिक पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो जहाँ सामाजिक इसके साथ जोड़ दिया जाए वहाँ आपके वाइगोत्स्की हो जाते हैं, और संज्ञान आपको मिल जाए तो आपके जीन पियाजे। जीन पियाजे ब्रूनर दोनों संज्ञानात्मक विकास से संबंधित हैं, इसमें दोनों ही है, ब्रूनर भी है, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। संज्ञानात्मक विकास से अभिप्राय है बालक की मानसिक क्षमता का विकास, जिसमें बुद्धि, चेतना, विचार और समस्या, ये हम सभी पहले भी पढ़ चुके हैं। वैसे संज्ञानात्मक विकास ज़्यादातर आपका जीन पियाजे से ही संबंधित माना जाता है।
अगला प्रश्न है आपका, बच्चों में संज्ञानात्मक विकास किसका परिणाम है? केवल आनुवंशिकता, केवल वातावरण, आनुवंशिकता और वातावरण की परस्पर क्रिया, केवल आर्थिक कारणों का। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर सी, आनुवंशिकता और वातावरण की पारस्परिक क्रिया का। ठीक है, देखो बच्चे के जो संज्ञान होता है यानी बच्चे का जो मानसिक विकास होता है तो उसमें ठीक है आनुवंशिकता का भी अस्सी परसेंट होता है और आनुवंशिकता और वातावरण से आपके प्रश्न पूछे भी जाते हैं। इस पर भी वीडियो आपको सारी मिल चुकी है और बीस प्रतिशत आपका वातावरण का होता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर सी। बच्चों में संज्ञानात्मक विकास आनुवंशिक और वातावरण की पारस्परिक क्रिया का परिणाम है। आनुवंशिकता और वातावरण में पारस्परिक निर्भरता है, ये एक दूसरे के पूरक और सहयोगी हैं। बच्चों को जो मूल प्रवृत्तियां आनुवंशिकता से प्राप्त होती हैं उनका विकास वातावरण में होता है। जैसे बालक में यदि बौद्धिक शक्ति नहीं है तो उत्तम वातावरण भी उसका मानसिक विकास नहीं कर सकता। इसी प्रकार बौद्धिक शक्ति वाला बालक प्रतिकूल वातावरण में अपना मानसिक विकास नहीं कर सकता। यानी मान के चलिए कि एक बच्चा है, उसमें खूब अच्छी बुद्धि है, अच्छा है, लेकिन उसको एक अच्छा वातावरण नहीं मिलता, ठीक है, तो वो मतलब ग्रो नहीं कर पाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। और एक बच्चे में अगर बुद्धि नहीं है, ठीक है, वो मानसिक रूप से अस्वस्थ है और उसको कितना भी अच्छा वातावरण दिया जाए फिर भी वो ग्रो नहीं करेगा। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक परासंज्ञात्मक कौशल को निरूपित करता है? बिना संलग्न संलग्नता के विषय वस्तु को कंठस्थीकरण। अब देखो कंठस्थीकरण तो कहीं भी किसी भी तरीके से आप बच्चों को नहीं करा सकते हो। दूसरों के व्यवहार की नकल, अब नकल भी नहीं करानी है, ये आपके निगेटिव पॉइंट है। अपनी ही सोच की विधियों के विषय में सोचना, तो राइट आंसर आपका नंबर सी हो जाएगा। किसी व्यंजन को पकाने की विधि का वर्णन भी आपको नहीं कराना है, तो राइट आंसर आपका नंबर सी। हम व्याख्या देखेंगे। अपनी ही सोच की विधियों के विषय में सोचना एक परासंज्ञात्मक कौशल को निरूपित करता है। परासंज्ञा किसी भी विचार प्रक्रियाओं के बारे में जागरूकता और उनके पीछे के पैटर्न की समझ है। परासंज्ञान कहीं रूप ले सकता है, जैसे किसी के सोचने के तरीकों पर विचार करना और जानना कि समस्या समाधान के लिए विशेष रणनीतियों का प्रयोग कब और कैसे करना है। अतः कह सकते हैं कि ये किसी समझ और प्रदर्शन की योजना, निगरानी और आकलन करने के लिए उपयोग की जाने वाली प्रक्रिया को संदर्भित करता है। अगला प्रश्न देखेंगे। राघव एक झाड़ू पर इस तरह से चढ़ने का अभिनय करता है मानो वह किसी घोड़ी पर सवारी कर रहा हो, उसकी ये क्षमता कहलाती है। सांकेतिक प्रस्तुतिकरण, आत्मकेंद्रीयवाद, क्रमबद्धता, संरक्षण। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर एक, सांकेतिक प्रस्तुतिकरण। देखो वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि हम वेद व्याख्या के साथ पढ़ रहे हैं, ठीक है, पूर्ण पेडागोजी को समझते हुए हम प्रैक्टिस लगा रहे हैं।
यानी राघव एक झाड़ू पर इस तरह से चढ़ने का अभिनय करता है कि मानो किसी घोड़ी पर सवारी कर रहा हो, तो उसकी ये क्षमता सांकेतिक प्रस्तुतिकरण कहलाती है। इस विधा में एक बच्चा शब्दों, ध्वनियों, खेल के माध्यम से अपने विचारों को चित्रित और व्यक्त करने में सक्षम होता है। जैसे बच्चा कल्पना कर सकता है कि वह दमकल में है और एक तेज गति वाले इंजन को प्रतिनिधित्व करके ब्लॉक को धक्का देते समय सायरन की आवाज़ करता है। इस प्रक्रिया में ध्वन्यात्मक संकेतों को देकर तेज गति के इंजन का अभिनय संकेतों के माध्यम से करता है। अतः विकल्प ये सही है। जैसे मान के चलिए कि कभी-कभी बच्चा फौजी होने का नाटक करते हैं, ठीक है, घर में, और ऐसे हाथ से बंदूक लेके और पैसे बना करके और उसकी आवाज़ निकालते हैं, तो संकेत ही होता है ये सारी चीज़ें। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से कौन सी अवधारणा संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर आपका क्या होगा? स्कीमा, अधिग्रहण, व्यवस्थापन, आत्मसात। जब तो देखो स्कीमा भी दिया है, आत्मसातकरण भी दिया है, व्यवस्थापन भी दिया है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? नंबर बी, अधिग्रहण। तो हम ये देखेंगे व्याख्या। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में अधिग्रहण अवधारणा संबंधित नहीं है, जबकि स्कीमा, आत्मा आत्मसातकरण और व्यवस्थापन जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है। हम देखो स्कीमा क्या है, मनुष्य के दिमाग में जो चीज़ें पहले से स्टोर होती हैं वह उनका प्रयोग करके किसी विषय के प्रति एक धारणा बनाता है, उसे स्कीमा कहते हैं। आत्मसातकरण यानी पूर्व ज्ञान को एक नए ज्ञान से जोड़ना आत्मसातकरण कहलाता है। व्यवस्थापन पूर्व ज्ञान में परिवर्तन परिवर्तन करके वातावरण के साथ तालमेल बिठाना समायोजन या फिर व्यवस्थापन कहलाता है। और यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जाते हैं, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको अवश्य पता होनी चाहिए। जीववाद भी आपसे पूछा जाता है। पियाजे द्वारा दिए गए संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को में निम्नलिखित में से कौन सा विकास का प्रमुख काल नहीं है? यानी उन्होंने जो आ, अपने इसकी आ, मतलब प्रक्रियाएं दी हैं, इनके जो सिद्धांत हैं और चार सिद्धांत दिए हैं, तो उनमें से कौन सी नहीं है? संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक, चक्रीय चरण और फॉर्मल ऑपरेशन यानी औपचारिक प्रचालन। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर सी, चक्रीय चरण। ये इन्होंने नहीं दिया है। चक्रीय चरण पियाजे द्वारा दिए गए संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में विकास का प्रमुख काल नहीं है। जीन पियाजे ने व्यापक स्तर पर संज्ञानात्मक विकास का अध्ययन किया। उनके अनुसार बालक द्वारा अर्जित ज्ञान के भंडार का स्वरूप विकास की प्रत्येक अवस्था में बदलता है और परिमार्जित होता रहता है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है और ये आपकी है संवेदी परक अवस्था, यानी दो वर्ष, जीरो से दो वर्ष होता है, ठीक है, जीरो से दो, और पूर्व संक्रियात्मक ये दो से सात, और मूर्त संक्रियात्मक सात से ग्यारह, अमूर्त औपचारिक अवस्था ये ग्यारह से पंद्रह। यानी आप मान के चलिए सात से ग्यारह साल का जो बच्चा होता है तो वो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था यानी मूर्त रूप से चिंतन करना शुरू कर देता है और अमूर्त रूप से चिंतन करना वो ग्यारह से पंद्रह में करता है।
अगला प्रश्न देखेंगे, बच्चे दुनिया को लेकर अपनी समझ को सक्रिय रूप से निर्मित करते हैं, ये कथन किसने प्रस्तावित किया था? तो राइट आंसर है आपके नंबर सी, जीन पियाजे। यानी बच्चों में वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करने की बेहतर क्षमता होती है। बच्चे दुनिया को लेकर अपनी समझ को सक्रिय रूप से निर्मित करते हैं, ये कथन जीन पियाजे ने प्रस्तावित किया था। इनका मानना है कि बच्चों में दुनिया के बारे में समझ विकसित करने की क्षमता पैदा हो जाती है। बच्चों में वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करने की बेहतर क्षमता होती है, यानी बच्चे वातावरण के साथ क्षमता अपने आप से कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय, तो इसका श्रेय भी आपका पियाजे को ही जाएगा। ठीक है, सेम प्रश्न है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार कहा नहीं जा सकता? विकास गुणात्मक चरणों में होता है, अवश्य होता है। बच्चे अपनी दुनिया के बारे में ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते हैं। निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है, बच्चे अपने पर्यावरण पर क्रिया करते हैं। तो देखो ये तीनों आपके सही हैं और ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल भी सही नहीं है। ठीक है, तो निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है, ये किसने दिया है आप कमेंट करके अवश्य बताएँ। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे प्रेक्षणात्मक अधिगम की प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए दूसरों का अवलोकन करके सीखते हैं। बालक को उद्दीपन अनुक्रिया संबंधों के सावधानीपूर्ण नियंत्रण के द्वारा एक विशेष तरीके से व्यवहार करने के लिए अनुबंधित किया जा सकता है। बालक को पुरस्कार एवं दंड के सिद्धांतों का प्रयोग करते हुए विशिष्ट तरीके से व्यवहार करना एवं सीखना सिखाया जा सकता है। ज्ञान को सक्रिय रूप से संरक्षित करते हैं जैसे जैसे वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। तो राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ज्ञान का निर्माण किस तरीके से करना है जहां भी बात सक्रिय रूप किया जाए। ठीक है, तो सक्रिय आपको मिल जाए तो सक्रिय करना है, और जिस तरीके से यानी वो दुनिया में अपने व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं, जिस तरीके से बच्चे बड़े होते जाते हैं और अन्वेषण यानी खोज करते हैं। व्याख्या देखते हैं। जीन पियाजे के अनुसार बच्चे ज्ञान को सक्रिय रूप से संरचित करते हैं, वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। पियाजे के अनुसार बालकों में वास्तविकता के स्वरूप में चिंतन करने, उसकी खोज करने, उसके बारे में समझ बनाने, उनके बारे में सूचना एकत्रित करने की क्षमता बालक में परिपक्वता स्तर तथा बालक के अनुभवों की पारस्परिक अंतःक्रिया द्वारा निर्धारित होती है। बालक अपने ज्ञान की रचना में स्कीमा का प्रयोग करता है। अगला प्रश्न है, जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन, ईश्वरीय न्याय पर विश्वास, शिक्षकों और माता-पिता द्वारा पुनर्बलन, शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। और देखो आपको सक्रिय खोजबीन फिर से मिल गई है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, व्याख्या देखेंगे। जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया। इनके अनुसार बौद्धिक विकास काफी हद तक व्यक्ति तथा वातावरण की परस्पर सतत अंतःक्रिया पर निर्भर करता है। इसलिए अधिगम के लिए विद्यार्थियों को पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन के लिए समुचित वातावरण उपलब्ध कराना चाहिए। अगला प्रश्न है, डैश के विचार से बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। यानी नन्हा वैज्ञानिक किसने बच्चे को माना है और बच्चे यानी सक्रिय ज्ञान का निर्माण करते हैं, ये किसने कहा है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पियाजे, यानी जीन पियाजे ने ऐसा कहा है। तो अगला व्याख्या देखेंगे। जीन पियाजे प्रथम मनोवैज्ञानिक थे जिसने व्यक्ति को जन्म से क्रियाशील तथा सूचना प्रकमणित यानी प्रचारित करने वाला प्राणी स्वीकार किया है। जीन पियाजे के अनुसार बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। और ये सीरीज आपकी चलती रहेगी जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की पर। तो आज हमने सारे प्रश्न जीन पियाजे पर लिए हैं। कल की वीडियो आपको ठीक है फिर से मिलेगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी कर दें और शेयर करना भी बिल्कुल न भूलें।